मेरा नाम है सागर गुप्ता और आज जो इंप्रोमेशन लेकर आयां बहुत इंपोर्टेंट है ध्यान से सुनना सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूँ कि थमनिल में जो आपने पड़ा है वो बिल्कुल सही पड़ा है और इसको लेकर आपको कन्क्यूजन ना हो इसलिए वीडियो आप पहले पूरा देखें इसमें मैं जो आपको बताने वाला हूँ ये कि जो भी रेगुलर वाले स्टूडेंट है और जो एंसी वेब वाले स्टूडेंट है थर्ड समेस्टर और फिप्ट समेस्टर सेकेंड एर और थर्ड एर उनके लिए दिसम्बर में जो एक्जाम होने वाले हैं उसके एक्जाम पॉम को फिल कर दे, ये जो मैं इंपोमिशन दे रहा हूं, सिर्फ और सिर्फ रेगलर वाले स्टूडेट और NCWeb वाले स्टूडेट जो भी सेमेस्टर मोड के हैं, थर्ड सेमेस्टर और फिफ्ट सेमेस्टर, सेकेंड यर और थर्ड यर, तो आप लोगों के एक्जामिनेशन पॉम्म की लाज़ डेट 17 नवंबर है और वो भी शान को 5 बजे तक तो आप लाज़ डेट का इंदिजार बिल्कुल मत करना उससे पहले पहले जितना जल्दी हो सकता है अपना एक्जामिनेशन पॉम्म को फिल कर दू एक्जामिनेशन पॉम्म को फिल करने का क्या लिंक है व वहां से आप उस लिंक पे क्लिक कीजिए और उसके बाद सीधे आप डिरेक्ली उस पॉर्टल पे पहुंच जाएंगे वहां पर आपको अपनी इंपॉमेशन फिल करनी है सब्जेक्ट चूस करनी है और उसके बाद फी सम्मेट करनी है यह सिंपल सा प्रोसेजर है अगर इस तो एड्मिट कार्ड वो आपका आएगा नवेंबर के लास्ट वीक में नवेंबर के लास्ट वीक में एड्मिट कार्ड के आने की पॉसिबलीटी है नोटिफिकेशन में यही बताया है तो इतना काम आप लोग कर लीजिए और वापस से मैं रिपीट कर देता हूंगी यह जो मैं यह जो information मैंने आपको दी है यह information सिर्फ और सिर्फ regular वाले बच्चे और NC web वाले बच्चे जो भी semester mode के हैं उनके लिए है तो यहाँ पर अब SOL वाले बच्चों का doubt आएगा कि यार हमारा क्या होगा SOL वाले बच्चों के लिए मैं आपको बता दूँ कि जल्दी मैं एक और वीडियो अप्लोड करने वाला हूँ जो SOL वाले student के लिए है उनके examination form को लेकर और उसमें आपके काफी doubt भी मैं clear करूंगा तो यह वीडियो आपको काफी हद तक information दे चुका होगा अपने examination form को फिल कीजिए जल्दी से क्योंकि last date आच चुकी है और SOL वाले जो बच्चे हैं उनके लिए मैं एक और वीडियो लेकर आऊंगा तो उसको ध्यान से देखना हो SOL वाले जो student है उनके लिए बनेगा तो मैं दिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में उतना ध्याल रखें बाई बाई बाई